दुख में पति का साथ निभाना।
दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है।
मनीषा एक छोटे से गांव की लड़की थी जिसकी शादी हो चुकी थी। वैसे तो मनीषा एक ठीक ठाक खानदान से थी, लेकिन उसकी शादी एक गरीब किसान से हुई थी। उसके पति का नाम श्यामलाल था, जो कि एक गरीब किसान थे और उनके पास अपनी एक ज़मीन तक नहीं थी। ऐसे में दोनों का जीवन बड़े ही कष्ट में गुजरता था। एक दिन मनीषा को किसी वजह से अपने मायका जाना पड़ा और वो अपनी पति से इजाज़त लेकर चली गई। उसे मायके में दो दिन ही हुए थे कि उसके ससुराल से एक बुरी खबर उस तक पहुंची। घटना कुछ ऐसी थी कि इसके पति का घर किसी एक हादसे में पूरी तरीके से जल चुका था और उसमें श्यामलाल को भी चोट आई थी। अब श्यामलाल के पास रहने के लिए कोई भी जगह नहीं थी। मनीषा तुरंत अपने मायके वालों को ये बात बताए और अपने पति से मिलने के लिए निकल पड़ी। मायके वालों ने उसे रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन मनीषा ने कहा कि सुख दुख में साथ निभाना ही पति पत्नी का फर्ज होता है और मेरे पति को भी इसमें चोट लगी है, मेरा जाना भी बहुत जरूरी है। इतना सुनकर मायके वालों को रोना आ गया और उन्होंने मनीषा को आशीर्वाद दिया और अपने पति का साथ कभी न छोड़ने का उपदेश भी दिया। जब मनीषा वापस अपने पति के पास आई तो उसने पाया कि उसका पति अब पूरी तरीके से टूट चुका था और रोए जा रहा था। उसने कहा, अब हम कहाँ जाएंगे, मेरे पास तो कुछ भी नहीं बचा। मनीषा ने अपने पति को हौसला दिया और कहा, साथ मिलकर हम नई शुरुआत करेंगे। मनीषा ने अपने पति की खूब सेवा करी और कुछ ही दिनों में मनीषा का पति पूर्ण रूप से ठीक हो चुका था और फिर दोनों मिलकर मेहनत करने लगे और मेहनत करके अपना छोटा सा बिजनेस खड़ा करके एक नया मकान बना लिया। मनीषा ने अपने पति के साथ खड़े रहकर उसे तकलीफों से लड़ने की ताकत दी। आज दोनों एक दूसरे का साथ निभाते हुए खुश हैं। अब वो और गरीब नहीं है जैसे एक समय में हुआ करते थे।
Thanks for watching my video. Like, share and subscribe my channel.